तो आईसीसी की प्रेस वार्ता, Supriya Shrinet प्रेस वार्ता कर रही हैं, क्या कुछ कह रही हैं, चलिए आपको सुनाते हैं।
नहीं, जैसे कि मेरी नेता कहती है ये चुनाव मूलतः भर्ती पर था, आपने उसकी बात नहीं करी। आपने कहा हमने बहुत विकास कर लिया उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश का अंतिम चरण बाकी है, सत्तर लाख नौकरियां आप लोगों ने कही थी, आपने उसमें से कितनी नौकरियां बनाई बस यही बता दीजिए, बाकी सारी बातें जबानी जमा खर्च हैं। तो कहीं पर झूठ बोलना और यह सोच के निकल जाना कि दुनिया इस Press Conference के माध्यम से कन्विंस हो जाएगी गलत है, क्योंकि पांचों राज्यों के चुनाव के मुद्दे तीन ही थे, बेरोजगारी, कमर तोड़ महंगाई और किसानों का शोषण, और उस सब पर आपका स्कोर नील बटा सन्नाटा है, क्योंकि बेरोजगारी का यह आलम है कि आप रोजगार के बारे में बात नहीं करते, और महंगाई का यह आलम है कि आदमी ये डर रहा है कि आज पेट्रोल भराऊं या सात तारीख को भराऊं या दस को भराऊं, क्योंकि पेट्रोल डीजल और रसोई गैस के दामों में तो लगने वाली आग है, और आप उसको इधर उधर येन तेन प्रक्रिया करके कहीं और ब्लेम करना चाहेंगे। अंत में हम सिर्फ इतना कहना चाहते हैं कि दो तीन बार एक शब्द का प्रयोग किया गया, वो शब्द था रिस्पॉन्सिव कैंपेन। हमने बड़े वैज्ञानिक तरह से कैंपेन चलाई। अमित शाह जी, जेपी नड्डा जी, आपको इस देश ने बहुमत ये सोच के दिया था कि आप एक रिस्पॉन्सिव गवर्नमेंट चलाएंगे। रिस्पॉन्सिव कैंपेन चलाना आपकी पार्टी का काम है। रिस्पॉन्सिव कैंपेन का क्या ढोल तमाशा बजा रहे हैं आप? आपको चलानी रिस्पॉन्सिव गवर्नमेंट थी जो आपने नहीं चलाई, और आपकी थेथरई और बेशर्मी इस हद की थी कि जब आप पर यूक्रेन से सवाल पूछा गया तो आपने कहा कि हां, इसका सकारात्मक प्रभाव और असर पड़ेगा चुनावों पर। वो बच्चे जो फंसे हुए हैं, जिनकी चित्कार और जिनके आंसू देख के आज भी रोंगटे खड़े हो रहे हैं, वो बच्चे जो बर्फ गलाकर पानी पीने को मजबूर हैं, वो बच्चे जो किलोमीटर दर किलोमीटर छह छह लीटर पानी अपनी पीठों पर लाद के चल रहे हैं, जो युद्ध जोन में फंसे थे, आपने उनको निकालने का काम बिल्कुल नहीं किया। वो अपने आप रिस्क लेकर युद्ध जोन से निकलकर आसपास के बॉर्डर्स तक पहुंचे, वहां से आपके विमान उनको वापस ला रहे हैं, वो टिकट खरीद कर भी आ सकते थे। और यही नहीं, आपने उन बच्चों से जबरन नारे लगवाने का काम किया, उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने भारत माता का नारा लगाया लेकिन मोदी जी का जयकारा नहीं लगाया। आपकी मंत्री वहां जाके तीन भाषाओं में बोलती है, बच्चों ने तालियां नहीं बजाई। आपकी दूसरी मंत्री हाथ खोल जोड़ के खड़ी रहती है, बच्चों ने उधर देखना लाजमी नहीं समझा। आपको रोमा, आपके मंत्री को रोमानिया के मंत्री ने खरी खोटी सुनाई वहां जाकर झूठ बोलने की। और जिन बच्चों से कहा गया जो पहले टॉयलेट साफ करेगा वो हिंदुस्तान पहले जाएगा, आपको लगता है ये सकारात्मक प्रभाव दिखाएगा? इसको राजनीति से जोड़कर बात करना ही तो आपकी सबसे बड़ी कमजोरी है और आपकी सबसे बड़ी मजबूरी है। हम लोग ज्यादा कुछ नहीं कहेंगे। कुछ गरीब परिवारों का यहां पे जिक्र हुआ था। इस देश में पंद्रह करोड़ गरीब परिवार, मैं परिवारों की बात कर रही हूं, लोगों की नहीं, पंद्रह करोड़ गरीब परिवार ऐसे हैं जिनकी आय आधी हो गई।
आपने उनको झुंझुना दिया फ्री राशन का, वो आपकी बदौलत नहीं है, वो आप अपने घर से लाकर नहीं दे रहे हैं, वो देना आपका धर्म है, आपका कर्तव्य है, नीति है फूड सुरक्षा अधिनियम के तहत। और अंत में मैं इतना कहूंगी, और मैं शुक्रगुजार हूं उत्तर प्रदेश की उस स्वाभिमानी जनता का और प्रियंका गांधी जी के जज्बे का और साहस का, जिन्होंने मोदी जी को आड़े हाथों लिया जब उन्होंने एक वृद्ध महिला को अपने नमक खाने की दुहाई देकर वोट मांगने की गंदी।